अफगानिस्तान से हारने के बाद पाकिस्तान अभी भी सेमीफाइनल्स के लिए क्वालिफाई कर सकता है। वो कैसे, इस वीडियो में हम उस बारे में बात करेंगे, इसीलिए हमारे साथ अंत तक जुड़े रहिएगा। मैं हूं प्रियांशु नवानी और आप देख रहे हैं Sports yaari. पाकिस्तान की टीम की अगर बात करें तो इन्होंने हार की हैट्रिक लगा दी है। वैसे तो हमने देखा है कि टीम जीत की हैट्रिक लगाती है, पर पाकिस्तान इस टूर्नामेंट में बिल्कुल भी अच्छा परफॉर्म नहीं कर रही है। पिछले तीनों मैचेस पाकिस्तान ने हार के साथ सामना किया है। पहले मैच की बात करें तो इंडिया के अगेंस्ट वो हारे हैं, फिर उसके बाद उन्हें ऑस्ट्रेलिया के सामने भी हार मिली है और फिर वो अफगानिस्तान के सामने भी हारे हैं, जो कि बहुत बड़ी हार थी, जिसके बाद फैंस और पाकिस्तान की टीम बहुत ज़्यादा निराश हैं। लेकिन अभी भी ये सेमीफाइनल्स में पहुंच सकते हैं। अगर पॉइंट्स टेबल की बात करें तो इस वक्त ये पांचवें पोजीशन पर हैं। इन्होंने अभी तक पांच मैचेस खेले हैं, जिसमें से दो मैचेस जीते हैं, तीन मैचेस हारे हैं और इनकी नेट रन रेट है माइनस जीरो पॉइंट फोर जीरो जीरो की। मतलब इनकी नेट रन रेट तो काफी खराब है, पर अगर इन्हें सेमीफाइनल्स में पहुंचना है तो इन्हें अपने बचे हुए चारों मैचेस जीतने पड़ेंगे और वो भी अच्छे मार्जिन के साथ। साथ ही में ये और टीम्स पे भी डिपेंड करेंगे, क्योंकि उसके लिए ऑस्ट्रेलिया को भी खराब खेलना पड़ेगा, साथ ही में इंग्लैंड को भी खराब खेलना पड़ेगा और ये दोनों टीम्स सेमीफाइनल्स में पहुंचने के लिए प्रबल दावेदारी पेश कर रही है। हालांकि अभी तक कोई भी टीम वर्ल्ड कप से ऑफिशियली हार के बाहर नहीं हुई है, बट अभी जो चांसेस दिख रहे हैं वो पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के ज्यादा दिख रहे हैं। और अगर दोनों टीम्स का कंपैरिजन करें तो ऑस्ट्रेलिया के चांसेस थोड़े से ज्यादा हैं, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया के बचे हुए मैचेस थोड़े से आसान हैं और पाकिस्तान के आने वाले मैचेस काफी ज्यादा मुश्किल होने वाले हैं। बात करें अगर उनके बचे हुए मैचेस की तो पाकिस्तान का अगला मैच है साउथ अफ्रीका के खिलाफ, फिर वो खेलेंगे बांग्लादेश के खिलाफ, उसके बाद न्यूजीलैंड के खिलाफ और आखिर में इंग्लैंड के खिलाफ। मतलब उनके तीन बड़े मैचेस आने वाले हैं, साउथ अफ्रीका, न्यूजीलैंड और इंग्लैंड के अगेंस्ट। इवन बांग्लादेश वाले मैच में भी उन्हें बहुत अच्छा चैलेंज मिल सकता है। तो पाकिस्तान को अपने बचे हुए मैचेस में काफी अच्छा परफॉर्म करना पड़ेगा अगर उन्हें अपनी नेट रन रेट भी इंप्रूव करनी है और साथ में पॉइंट्स भी पाने हैं। पर लेकिन पाकिस्तान के लिए अब तक क्या-क्या बुरा रहा है, जरा उसके बारे में बात कर लेते हैं। पाकिस्तान के स्पिनर्स ने अभी तक बिल्कुल भी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं दी है। स्पेशली अगर बात करें पिछले मैच की तो चेन्नई का मैदान था जहां पे स्पिनर्स को मदद मिलने वाली थी, लेकिन उस ट्रैक पे भी उसामा मीर और शादाब खान बिल्कुल भी अच्छी बॉलिंग नहीं करा पाए। पर आपको क्या लगता है, क्या पाकिस्तान की टीम सेमीफाइनल्स में पहुंच पाएगी या नहीं? हम ऐसे ही आपके लिए क्रिकेट से जुड़ी वीडियोस लाते रहेंगे। तब तक के लिए Sports yaari के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस वीडियो पे कमेंट कीजिए। धन्यवाद। साथ ही में अगर बात करें हारिस रऊफ की तो उन्होंने भी अब तक काफी खराब गेंदबाजी कराई है इस टूर्नामेंट में, एंड पेसर्स भी अब तक इतने इफेक्टिव नहीं रहे हैं शाहीन शाह अफरीदी के अलावा। हारिस रऊफ की अगर बात करें तो अभी तक उन्होंने इस टूर्नामेंट में काफी रन कंसीड किए हैं, जो कि पाकिस्तान की टीम के लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम बन चुकी है। लेकिन सबसे बड़ी बात तो यह है कि मिस फील्ड्स भी बहुत ज्यादा हो रही है और फील्डिंग में भी काफी दिक्कतें दिख रही है। इवन अगर बैटिंग की बात करें तो वहां इमाम उल हक का फॉर्म बहुत बड़ा कंसर्न है, क्योंकि लगातार वो फ्लॉप हो रहे हैं। बस ऑस्ट्रेलिया वाले मैच में उनके रन आए थे और उसके अलावा उनके किसी भी मैच में रन नहीं आए हैं। अगर पाकिस्तान को सेमीफाइनल्स में क्वालिफाई करना है तो उन्हें एज ए टीम बहुत ही अच्छा खेलना पड़ेगा।